किसी ने बड़ी कमाल की बात लिखी है कि कभी किसी बोझिल से पल को जब मैंने गीतों में गाया, सबने गाते सुना अकेले, लेकिन कोई पास न आया। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। मैं हूं आपका दोस्त Kavi Aadi Ganesh. आपके लिए एक सोचना कि हम कल से, ऐसा हमारा विचार है कि सामाजिक विज्ञान का अपना जो पाठ्यक्रम है उस हिसाब से टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज वैकल्पिक प्रश्नों के चलाने की सोच रहे हैं। तो कितने मित्र हैं जो टॉपिक वाइज सामाजिक के पाठ्यक्रम अनुसार टेस्ट सीरीज चाहते हैं? बेहतरीन प्रश्नों का संकलन होगा, तो कमेंट करके बताइएगा जो मित्र इसमें ये चाहते हैं और रुचि रख रहे हैं टेस्ट सीरीज में कंप्लीट पाठ्यक्रम के आधार पर, तो कमेंट करके बताना। इस वीडियो को लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों को शेयर कर दें। सामाजिक विज्ञान का आज अपना कक्षा छः का पाठ नंबर है ग्यारह, सहकारिता एवं उपभोक्ता सशक्तिकरण। यहाँ से एक दो प्रश्न बन सकते हैं महत्वपूर्ण, वो हम देखेंगे। देखिए, सबसे पहले जान लेते हैं कि सहकारिता का अर्थ क्या होता है। तो साधारण शब्दों में हम बात करें तो संगठित रूप से व्यक्ति आपसी सहयोग के साथ जो कार्य करते हैं उसे हम सहकारिता कहते हैं। कि मैं अकेले से कोई काम नहीं कर सकता तो दो चार लोग मिलकर किसी काम को कि ये काम मेरे हो तो तुम सहयोग कर देना, तुम्हारे हो तो मैं सहयोग कर दूंगा। तो संगठित रूप से आपसी सहयोग के साथ जो कार्य करते हैं वो कहलाता है सहकारिता। सहकारिता में सदस्य स्वैच्छिक होती है, ज़बरदस्ती आप किसी को सदस्य नहीं बना सकते सहमति से। इसके जो मूल मंत्र है या इसका जो कह सकते हैं इसका उद्देश्य क्या है, नैतिक मूल मंत्र क्या है, वो है एक सबके लिए, सब एक के लिए, और दूसरा सबके हित में ही हमारा हित है। मूल मंत्रों में दो बातें प्रमुख है, एक सबके लिए, सब एक के लिए, और सबके हित में ही हमारा हित है। इस उद्देश्य के साथ में ये कार्य संपादित होता है। उपभोक्ता सशक्तिकरण की बात करते हैं तो इसके अंदर उपभोक्ता को शोषण से बचाने के लिए सरकार ने उपभोक्ता संरक्षण कानून उन्नीस सौ छियासी बनाया। एक तो इस कानून का ध्यान में रखना, उपभोक्ता संरक्षण कानून का बनाया उन्नीस सौ छियासी। इस कानून के अनुसार कोई भी ग्राहक उपभोक्ता अदालत में अपनी शिकायत दर्ज करा सकता है। अदालत उस उपभोक्ता को राहत प्रदान करेगी। मान लो कोई सामान खरीदने जाते हैं आप, तो उसका आपने भुगतान भी किया और चीज़ उसने ख़राब दे दी या किसी कारण से उसमें खराबी आ गई, वज़न कम दे दिया और ऐसी कुछ भी उस वस्तु से जुड़ी हुई कोई खामी है, तो आप उस डीलर के प्रति, उस दुकानदार के प्रति उपभोक्ता मंच के अंदर अपनी शिकायत है जो दर्ज करा सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि उपभोक्ता कौन होता है। सीधी सी पूछ लिया जाए तो जब कोई व्यक्ति अपने उपयोग के लिए कोई वस्तु या फिर सेवा खरीदता है, मतलब पैसे देता है उसके, तो वो क्या कहलाता है? उपभोक्ता कहलाता है। ठीक है, जब भी आप वस्तु कोई खरीदें तो उस पर जो मानक चिन्ह होते हैं वो ज़रूर देखें, उसका बिल ज़रूर लेकर आएँ, नहीं तो आप बाय the way उसमें अगर कोई खामी आ गई तो बिना बिल के आप उसकी शिकायत नहीं कर पाएंगे। तो जो मानक चिन्ह होते हैं वो कौन-कौन से, जब वस्तु खरीदो आप कौन-कौन से चिन्ह देखने हैं आपको, आईएसआई ये चिन्ह मिल जाना चाहिए, एगमार्क या FPO, ISI Agmark FPO, ये मानक चिन्ह है। प्रश्न बन जाए निम्न में से मानक चिन्ह कौन सा नहीं है, तीन ये दे दे, एक में कोई और कुछ हो तो वहाँ पर वो हो जाएगा। अब बात करें कोई चीज़ में खामी आ गई तो अब वो उपभोक्ता है जो शिकायत कहाँ पर करे, कंप्लेंट कहाँ पर करे। तो उपभोक्ता के लिए उपभोक्ता न्यायालय बनाए गए, न्यायालयों का गठन किया गया। अगर 20 लाख रुपए तक का कोई मामला है, अगर 20 लाख रुपए तक की शिकायत करनी है तो वो कहाँ पर करेगा? जिला उपभोक्ता मंच के अंदर। 20 लाख रुपए तक की अगर शिकायत का मामला है तो कहाँ पर करेगा? जिला उपभोक्ता मंच पर। समय समय पर ये पैसों की जो सीमा है वो बदलती भी रहती है। दूसरा, अगर 20 लाख से अधिक का कोई मामला है, 1 करोड़ तक का, 20 लाख से लेकर 1 करोड़ रुपए तक का अगर कोई ठगी का चीज़ में इधर उधर खामी का कोई मामला है तो वो करेगा राज्य उपभोक्ता आयोग के अंदर। ये राशि और ये मंच आपको दोनों ध्यान में रखने हैं। 20 लाख से अधिक 1 करोड़ तक की राशि का जो मामला हो वो कहाँ पर होगा? राज्य उपभोक्ता आयोग में होगा। और बात आए फिर 1 करोड़ से अधिक की तो वो फिर होगा राष्ट्रीय उपभोक्ता आयोग में इसका मामला है जो दर्ज होगा। दर्ज करवाने के लिए कुछ नहीं करना होता, 4-5 सादे पन्नों पर जो शिकायत है वो लिखनी होती है और ख़ुद आदमी इस मंच पर प्रस्तुत होकर या किसी के डीडी के माध्यम से 100 रुपये का शुल्क लगता है वो देकर करवा सकता है। उपभोक्ता प्रत्येक स्तर पर ध्यान रखिएगा 30 दिन की अवधि में न्याय के लिए ऊपरी न्यायालय में अपील कर सकता है। अगर नहीं मिलता 30 दिन की अवधि में ऊपरी न्यायालय में अपील कर सकता है। वस्तु या सेवा में दोष होने पर 2 वर्ष की अवधि में शिकायत दर्ज कराना जरूरी होती है। या नहीं है कोई चीज़ ले 4 साल बाद में जाते हो हमारे से तो ये खामी आ गई, नहीं 2 साल की अवधि के अंदर अंदर। आप गारंटी और वारंटी दोनों चीज़ें सुनी होगी कहीं। गारंटी और वारंटी में फ़र्क क्या होता है? गारंटी यानी जो भी आप वस्तु खरीदते हो मान लो एक साल की गारंटी दे रखी है तो एक निश्चित अवधि में दोष आने पर विक्रेता द्वारा बदले में वैसी ही दूसरी वस्तु देने की सुविधा। यानी कोई चीज़ खरीदी आपने, वो ख़राब हो गई, कोई निश्चित अवधि है उसकी, एक साल गारंटी है, तो उस एक साल के अंदर अंदर वो ख़राब हो गई तो जिससे खरीदी वो आपको वैसी की वैसी बिल्कुल न्यू फ्रेश वो चीज़ आपको वापस देगा। तो ये तो होती है गारंटी। और वारंटी की बात करें, मान लो एक साल की वारंटी दे रखी है तो वो चीज़ ख़राब हो गई आपकी, तो वो उसकी निःशुल्क बिना पैसे लिए मरम्मत करके देगा। तो मरम्मत करके देगा केवल, तो वो वारंटी कहलाएगी। और बिल्कुल न्यू फ्रेश अगर आपको वो चीज़ वापस देता है तो वो गारंटी के अधीन आती है। ठीक है, एक सहकारिता समिति से संबंधित प्रश्न बन सकता है। तो सहकारिता समिति किसी समान आर्थिक या सामाजिक हित वाले क्रियाकलापों के उद्देश्य से बनाई जाती है। कम से कम पंद्रह व्यक्ति हो तो सही रहता है। इसका गठन कम से कम पंद्रह व्यक्तियों से मिलकर की जाती है। प्राथमिक सहकारी समिति, ये दुग्ध सहकारी समिति होगी, कृषि सहकारी संबंधी समिति होगी, ये उनके निजी हितों के रूप में बनती है। ये प्रश्न पूछा जा सकता है कि समिति का जो पंजीकरण है वो सहकारिता विभाग से करवाया जाता है। पूछा जाए कि सहकारी समिति का पंजीकरण कहाँ करवाया जाता है, तो सहकारिता विभाग से करवाया जाता है। तो जय हिंद। लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें, शेयर कर दें। पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके घंटे के निशान को ज़रूर दबा लें ताकि आने वाली वीडियोज़ की सूचना भी आपको मिलती रहे।